So hello guys welcome back to the new video तो गाइस ये रही साल 2024 की ऑल न्यू KTM Duke 390 तो ना आज की वीडियो में इस बाइक के बारे में हम आपसे काफ़ी सारी बातें शेयर करेंगे। लाइक अगर आप इस बाइक को परचेज करने का सोच रहे हो, वो भी लोन पर तो आप कितने कम से कम डाउन पेमेंट इस बाइक के लिए कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों, इस बाइक से आपको क्या माइलेज मिलेगी, क्या बाइक की top speed है, और हाँ बाइक के अंदर क्या क्या फीचर इस बार आ चुके हैं। तो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है। तो गाइस अगर आप हमारे चैनल Gaadi Start पर पहली बार है तो यार चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो यार चलिए वीडियो को शुरू किया जाए।
I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me.
तो यहाँ पर दोस्तों ये है all new KTM Duke 390 का थर्ड जनरेशन मॉडल। तो यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के एक्स रूम प्राइस के बारे में। तो इस बाइक का तीन लाख दस हज़ार पाँच सौ रुपए का एक्स रूम प्राइस है और ये वाली बाइक आपको तीन लाख बासठ हज़ार रुपए के आसपास की ओनर पड़ जाती है। बाकी दोस्तों इस साल आप में से कौन कौन इस बाइक को परचेज करने वाला है तो ना ये तो आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। बाकी ये जो बाइक है वो यहाँ पर दो कलर में आती है। पहला कलर है एटलांटिक ब्लू और जो सेकंड कलर है वो है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक ऑरेंज। तो यार ना दोनों कलर में बाइक का लुक काफ़ी बढ़िया आती है। बाकी मेरे को ना इस बाइक का ऑरेंज कलर सबसे ज़्यादा बढ़िया लगा। और यहाँ पर बात करते हैं बाइक की डिटेल लुक्स के बारे में। तो गाइस हमें कुछ ऐसी बाइक की यहाँ पर फ्रंट लुक देखने को मिल जाती है। तो ना यहाँ पर आपको टॉप पे देखने को मिल जाते हैं इस बाइक के रेयर व्यू मिरर, जिनका डिज़ाइन यहाँ पर इस बार काफ़ी बढ़िया दिया गया है। और अगर हम थोड़ा सा नीचे आए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलती है बाइक की नंबर प्लेट की माउंटिंग। और अगर हम थोड़ा सा नीचे आए तो आपको देखने को मिलेंगे बाइक के एलईडी इंडिकेटर। और गाइस अगर बात करें इस बाइक के हेडलाइट के डिज़ाइन के बारे में तो यहाँ पर आपको बाइक में एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है, जिसका जो लाइट का थ्रो है काफ़ी बढ़िया। बाकी यहाँ पर आपको साइड में डियर लाइट्स बाइक में देखने को मिलती है और उनका जो लुक है वो हमें कुछ इस प्रकार देखने को मिल जाता है। बाकी अगर हम थोड़ा सा नीचे आए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इस बाइक का ग्लोसी ब्लैक शेड में फ्रंट मडगार्ड। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक रिफ्लेक्टर। और बात करते हैं बाइक की साइड प्रोफ़ाइल के बारे में तो गाइस कुछ ऐसी यहाँ पर बाइक की साइड प्रोफ़ाइल दी गई है। तो यहाँ पर आपको पूरा ऑरेंज और थोड़ा सा ब्लैक कलर कॉम्बिनेशन इस बाइक में देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको साइड फेंडर पे ना duke 390 की आपको बैचिंग देखने को मिलती है और कुछ इस तरह का इस बाइक का फ्यूल टैंक का डिज़ाइन है। तो यहाँ पर आपको duke 390 में ना इस बार आपको 15 लीटर का फ्यूल टैंक यहाँ पर ऑफ़र किया गया। बाकी यहाँ पर आपको एक स्टिकर देखने को मिल जाता है और जो फ्यूल टैंक की कैप है उसका डिज़ाइन यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है, जिसके ऊपर हमें ई ट्वेंटी की बैजिंग यहाँ पर देखने को मिल जाती है। बाकी जो बाइक का की स्लोट है वो यहाँ पर दिया गया। और बात करते हैं बाइक की सीट के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों आपको बाइक में ना स्प्लिट सीट देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर जो राइडर की सीट है वो काफ़ी कंफर्टेबल है, जो कि यहाँ पर दी गई है ऑरेंज कलर में। और जो पिलन राइडर की सीट है वो यहाँ पर दी गई है ब्लैक कलर में। बाकी आपको रबर के फुट पैक इस बाइक में आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको रेयर में देखने को मिलेंगे कुछ इस तरह के ग्रैब हैंडल। और बात करते हैं बाइक की रेयर लुक के बारे में तो यहाँ पर गाइस कुछ ऐसी बाइक की रेयर लुक है। यहाँ पर आपको टी शेप में देखने को मिलेगी इस बाइक की टेल लाइट। उसके नीचे यहाँ पर आ जाएँगे इंडिकेटर। इंडिकेटर के नीचे आपको देखने को मिलेगा एक रिफ्लेक्टर और रिफ्लेक्टर के नीचे आपको देखने को मिलेगी बाइक की नंबर प्लेट की माउंटिंग। बाकी आपको इस बाइक में कोई भी रेयर हगर यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। बाकी यहाँ पर आपको साइड में साड़ी गार्ड आपको देखने को मिल जाता है। और दोस्तों आपको इस बाइक का ओवरऑल लुक यहाँ पर कैसा लगा तो यार ये तो आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। तो बात करते हैं बाइक के इंजन के बारे में तो यहाँ पर गाइस इस बाइक में दिया हुआ है 398.6 सीसी single cylinder four stroke liquid cooled engine और ये इंजन प्रोड्यूस करता है 46 पीएस की मैक्सिमम पावर और आपको बाइक से 39 न्यूटन मीटर का यहाँ पर मैक्सिमम टॉर्क आपको देखने को मिल जाता है। बाकी ये बाइक आती है सिक्स स्पीड गियर बॉक्स के साथ और यहाँ पर आपको assist and slipper clutch bike में देखने को मिलता है, जो कि आपके राइडिंग एक्सपीरियंस को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़िया बनाता है। बाकी अगर बात करते हैं बाइक की माइलेज के बारे में तो ना आपको बाइक से यार बीस से लेके बाईस किलोमीटर पर लीटर के आसपास की माइलेज आपको बाइक से यहाँ पर देखने को मिलती है और इतनी माइलेज इस बाइक के ऑनर इस बाइक से गेन करें। बाकी बात करते हैं बाइक की top speed के बारे में तो गाइस अगर रोड अच्छा हो ना तो ये वाली बाइक 175 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो top speed है उसको आसानी से टच कर लेगी। बाकी बात करते हैं बाइक के फ्रेम के बारे में तो यहाँ पर जो इस बाइक का फ्रेम है वो स्प्लिट ट्रालिस फ्रेम डिज़ाइन के ऊपर बेस्ड है और यहाँ पर बात करते हैं बाइक के फ्रंट सस्पेंशन के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों नो डाउट KTM की हर एक बाइक में जो सस्पेंशन सेटअप होता है वो काफ़ी बढ़िया होता है। तो यहाँ पर आपको बाइक के फ्रंट में डब्ल्यूपी एपेक्स के यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाते हैं, वो भी फ्रंट में और आपको बाइक की रियर में एडजस्टेबल डब्ल्यूपी एपेक्स के मोनोशॉक सस्पेंशन यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अलावा बात करते हैं ब्रेक सेटअप के बारे में तो यहाँ पर फ्रंट में यहाँ पर आ जाती है 320 mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक और आपको बाइक के रियर में 240 mm की यहाँ पर रियर में डिस्क ब्रेक ऑफ़र की गई है। और as a safety point of view आपको उस बाइक में ड्यूल चैनल एबीएस यहाँ पर ऑफ़र किया हुआ है। बाकी अगर बात करते हैं बाइक की टायर प्रोफ़ाइल के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में दी गई है 110 mm सेक्शन के टायर और आपको बाइक के रियर में 150 mm सेक्शन के टायर आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी फ्रंट और रियर में 17 इंचेस के व्हील आपको देखने को मिलते हैं और जो इस बाइक के एलोइस का डिज़ाइन है वो कुछ इस तरह का है। तो यहाँ पर आपको ऑरेंज कलर के एलोइस इस बाइक में ऑफ़र किए हुए हैं। इसके अलावा इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर 183 mm की इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस है 800 mm की इस बाइक की सीट हाइट है और अगर आप चाहें तो इस बाइक की सीट हाइट को 20 mm के आसपास का इंक्रीज कर सकते हैं। और जो यहाँ पर बाइक का कर्व वेट है वो है 168.3 केजी का। बाकी दोस्तों अगर आपकी हाइट पांच चार है ना तो आप इस बाइक को आसानी से राइड कर सकते हैं, क्योंकि ना इस साल काफ़ी ज़्यादा सीट हाइट की बाइक कम कर दिया है और इन सब चीज़ों की वजह से जो बाइक का कंफर्ट है वो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़ चुका है। और बात करते हैं बाइक की कीज के बारे में तो गाइस आपको ना कुछ ऐसी कीज आपको इस बाइक में ऑफ़र की गई है और हाँ भाई की के साथ आपको की का कवर भी यहाँ पर दिया जाएगा। तो इस साल की का डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया रखा गया तो यार चलिए की को करते हैं इंसर्ट और चेकआउट करते हैं बाइक का कंसोल। तो जैसे आप करते हैं इग्निशन को ऑन तो ना कुछ इस तरह के आपको एनिमेशन बाइक यहाँ पर शो हो जाती है और जो कंसोल का इंटरफेस है वो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी बढ़िया। तो यहाँ पर आपको speed, gear position indicator, RPM और ऐसी भाई ढेरों सारी जानकारी आपको ना इस कंसोल में देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर जो बाइक का कंसोल है वो काफ़ी यहाँ पर प्यारा दिया गया, आप देख सकते हैं कि यार बहुत ही स्मूथ एनिमेशन यहाँ पर आ जाती है। बाकी यहाँ पर ये चार बटन दिए गए हैं जिनका यूज़ करके आप अपने कंसोल में नेविगेट कर सकते हैं और यहाँ से आप अपनी बाइक के काफ़ी सारे फीचर को ऑन ऑफ़ कर सकते हैं। बात करते हैं बाइक के हैंडल बार के स्विचेस के बारे में तो यहाँ पर आपको टॉप पे देखने को मिलेगा इस बाइक का पास स्विच और ये स्विच लो और हाई बीम का भी काम करता है। बाकी आपको ऊपर रेड कलर में देखने को मिलेगा हैजल लाइट का स्विच और यहाँ पर दोस्तों अगर हम थोड़ा सा नीचे आए तो यहाँ पर दिए गए चार बटन जिसका यूज़ करके आप अपने कंसोल में यहाँ पर नेविगेट कर सकते हैं। बाकी आपको नीचे देखने को मिलेगा लेफ़्ट राइट इंडिकेटर का स्विच और यहाँ पर सबसे नीचे हॉर्न का स्विच इस बाइक का दिया गया है। और दोस्तों बात करते हैं राइट हैंड साइड के हैंडल बार के बारे में तो यहाँ पर आपको रेड कलर में देखने को मिलेगा इंजन की स्विच और सबसे नीचे आपको इंजन स्टार्ट का बटन आपको देखने को यहाँ पर मिल जाता है। बाकी जो बाइक के हैंडल बार की ग्रिप की क्वालिटी वो काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा आपको बाइक में ना एडजस्टेबल ब्रेक लीवर और एडजस्टेबल क्लच लीवर का यहाँ पर फंक्शनिंग आपको देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें कि यार बाइक में क्या क्या फीचर में देखने को मिल जाते हैं तो फीचर के मामले में केटीएम वालों ने इस बाइक के अंदर काफ़ी सारे फीचर एड ऑन किए हैं। लाइक आपको बाइक के अंदर ट्रैक्शन कंट्रोल आपको देखने को मिलता है। तीन तरह के आपको राइडिंग मोड दिए हैं, जैसे कि राइड स्ट्रीट रेन मोड इसके अलावा दोस्तों आप अपने बाइक के कंसोल के इंटरफेस को ट्रैक स्क्रीन पर स्विच कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको बाइक के अंदर आपको देखने को मिलता है launch control cornering ABS ride by wire quick shifter super moto ABS mode और यहाँ पर आपको टैप सी चार्जिंग पोर्ट भी इस बाइक के अंदर देखने को मिल जाता है। बाकी यार फीचर के मामले में ना बहुत ही बढ़िया काम इस बार केटीएम वालों ने किया है और इन सब फीचर की वजह से ये वाली जो बाइक है वो यंगस्टर में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फ़ेमस है। बाकी दोस्तों अगर आप इस साल प्लान करो इस बाइक को लेने का तो यहाँ पर 3.62 लाख इस बाइक का ऑन रोड प्राइस है। और अगर आप इस बाइक को लेना चाहते हो लोन पर तो ना आप कम से कम इस बाइक को लेकर सकते हो सत्तर हज़ार की डाउन पेमेंट और अगर आप इतनी डाउन पेमेंट कर देते हो तो आपकी जो पर मंथ ईएमआई है वो दोस्तों बनेगी दस हज़ार पाँच सौ रुपए। और ये ईएमआई आपको अगले छत्तीस महीने तक इस बाइक की पे करनी है। बाकी डिटेल ईएमआई की वीडियो बहुत ही जल्दी इस चैनल के ऊपर आने वाले है तो गाइस मेक श्योर अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लियो। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।